ओके क्लास अब हम इंसर्ट करना देख लेते हैं। इंसर्शन कैसे होती है? इंसर्शन एट एंड इस हम, मैंने एंड से स्टार्ट किया, फिर मैं आपको स्टार्ट का दिखाती हूँ कि इंसर्ट एट स्टार्ट कैसे होता है। सबसे पहले देखें आप, हमारे पास सेम वही नोड नोड एट एंड हमने सेम सब काम वही सेम किए हैं। डबली लिंक लिस्ट में आपको इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी भी बता रही हूँ क्योंकि सिंगली लिंक लिस्ट के मैंने बहुत डिटेल वीडियोस बनाई हुई हैं, जिसको प्रॉब्लम आ रही है कोड को समझ नहीं आ रहा, सारा कोड वही है, जो चीज़ एडिशनल लिखी है मैं वो डिस्कस करूँगी इस वीडियो में, और जो चीज़ आप लोगों को नहीं समझ में आ रही है वो सिंगली लिंक लिस्ट के वीडियोज़ में जाके चेक कर सकते हो। ठीक है क्लास। अच्छा, अब हमारे पास यहाँ पर जैसे कि हम देख रहे हैं, हमने ओ बी जे नेक्स्ट नल किया था, इसी तरह से स्टार्ट में हम क्या कर देंगे, ओ बी जे प्रीवियस भी नल कर देंगे। ठीक है, प्रेफ का जो हमारा पॉइंटर है उसको भी हम नल कर देंगे। तो ये मैंने आइट्रेशंस बनाई हुई है, फर्स्ट आइट्रेशन, सेकंड आइट्रेशन। अगर आप देखें जब हमारी फर्स्ट आइट्रेशन थी तो हेड तो इक्वल्स टू नल किया हुआ था हमने, ग्लोबली देखिएगा आप, हेड नल था, तो हमने क्या कर दिया, हेड इक्वल्स टू ओबीजे कर दिया। लेट सपोज यूज़र ने ट्वेल्व डेटा दिया और ये हमारा डेटा है, तो अब हमारा हेड क्या, हेड किसको पॉइंट करोगे, हेड के अंदर क्या एड्रेस चला जाएगा, ओबीजे का एड्रेस चला जाएगा। इफ़ की कंडीशन ट्रू हो गई तो ये बाकी कोड हमारा नहीं चलेगा। फिर हमारे पास हम जब वापस कॉल करेंगे फर्स्ट आइट्रेशन में हमारे पास सिर्फ ये नोड बनेगी। जब फॉल्स वाइल लूप फॉल्स होगा, यानी वाइल लूप की कंडीशन ट्रू नहीं होगी, ना ही एल्स की कंडीशन चल रही होगी, जब एल्स हमारे पास नहीं चलेगा तो यहाँ पर हमारा जो कोड है ब्रेक हो जाएगा, क्योंकि इफ़ की कंडीशन ट्रू है और हेड ओबीजे हो जाएगा। सिर्फ इफ़ के अंदर हम यही आ, कह रहे हैं कि हेड इक्वल्स टू ओबीजे हो जाए। अच्छा, अब हमारे सेकंड आइट्रेशन के अंदर हमारे पास क्या होगा, ये पॉइंटर हमारा ऑलरेडी बन चुका है जिसको हेड पॉइंट कर रहा है। ठीक है, इसका प्रीवियस और देखो ओबीजे का नेक्स्ट और ओबीजे का प्रीवियस हमने इंसर्ट करते वक्त ही नल कर दिया था, नल कर दिया था। ठीक है, अब हमने क्या करना है, इसके प्रीवियस को कनेक्ट करना है, इसके नेक्स्ट को, सॉरी, इसके नेक्स्ट को कनेक्ट करना है इसके प्रीवियस से, जो हमारा न्यू ऑब्जेक्ट है उसके प्रीवियस से, और इस ऑब्जेक्ट के प्रीवियस को कनेक्ट करना है इससे, ठीक है, इस वाली नोड के एड्रेस से। तो हम कुछ इस तरह करेंगे। अब अब जो हमारी नेक्स्ट नोड बनी, अब लेट सपोज हमारा यूज़र थर्टीन इनपुट दे रहा है, ये तो पहले से बन चुकी है, ये मैंने सेकंड आइट्रेशन दिखाई है, तो ये उस वक्त, इस वक्त अभी जब, अभी जो कोड ड्राई रन हम कर रहे हैं उस वक्त कुछ इस तरह से हमारे पास ये है, ट्वेल्व है, हेड इसी को पॉइंट कर रहा है, इसका प्रीवियस भी नल है, इसका नेक्स्ट भी नल है। जो नई आने वाली नोड है वो थर्टीन है, इसका भी प्रीवियस नल है और नेक्स्ट भी नल है, इसका प्रीवियस भी नल है और इसका नेक्स्ट भी नल है। ठीक है, अब हमारे पास हेड इफ की कंडीशन तो हो जाएगी फॉल्स। अब हम चले गए एल्स के अंदर, और ये वाला लूप आपको मैंने प्रीवियसली सिंगल लिंक लिस्ट में बहुत डिटेल में समझाया है, आप लोग वहाँ पे जाके देख लें। हमने टेम्प टेम्प नेक्स्ट सारा काम वही उसी तरह से किया है, इंसर्ट एट एंड आप सिंगल लिंक लिस्ट में जाके देख लें, एक एडिशनल काम किया है बस, वो क्या, टेम्प नेक्स्ट जब ओबीजे कर रहे थे, ये हमारा अब टेम्प है, ये हमारा टेम्प है, टेम्प के नेक्स्ट को जब हम ओबीजे कर रहे थे, जो भी हमारा ओबीजे है, ये अभी इस वक्त हमारा ओबीजे है, इसको हम नेक्स्ट को ओबीजे कर रहे थे, तो हम ओबीजे के प्रीवियस को टेम्प कर रहे थे, ठीक है। ओबीजे का जो प्रीवियस पॉइंटर है वो किसको पॉइंट करे, टेम्प को, और टेम्प का नेक्स्ट पॉइंटर किसको पॉइंट करे, ओबीजे को। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ जो है ना चेंज है। अच्छा, ये याद रखिएगा, ये वाइल लूप की मैंने ब्रैकेट्स इसीलिए पर्पल कलर से शो कर दिए हैं, डिफरेंट कलर से, ताकि आपको याद है कि ये वाइल लूप के बाद अलग एल्स की बॉडी के अंदर स्टेटमेंट्स हैं, वाइल लूप के अंदर नहीं है, ठीक है। वाइल लूप के अंदर सिर्फ हम टेम्प नेक्स्ट डाल रहे हैं टेम्प में। सही है क्लास, ये हमारा हो गया इंसर्ट एट एंड। इसी तरह से इंसर्ट एट स्टार्ट देखा जाए अगर, तो इंसर्ट एट स्टार्ट में भी हमारे पास सेम वही काम हो रहा है। हम लोग डिफरेंस क्या कर रहे हैं, हम लोग डिफरेंस यहाँ पर वही कर रहे हैं, सेम वही चीज़ हो रही है। हमारी फर्स्ट आइट्रेशन में ये ये नोड बनेगी, सेकेंड आइट्रेशन में इस नोड को ही हम लिंक करवाएंगे इससे, क्योंकि हम हेड पर स्टार्ट पे देखें, स्टार्ट पे ना, यानी कि इसके पहले जो भी चीज़ इंसर्ट करें उसको, उसी को हेड भी पॉइंट करे, है ना। स्टार्ट की बात हो रही है, अब इंसर्ट करें हम स्टार्ट पे, पहले हम एंड पे कर रहे थे, यानी नल वाले पॉइंटर को हटा कर उसका उसका नेक्स्ट बना रहे थे। अब हम प्रीवियस वाले पॉइंटर को, प्रीवियस वाले पॉइंटर में चेंजेस करेंगे ज़्यादा और हेड बनाएंगे ओबीजे को। तो वही काम हम यहाँ पर कर रहे हैं। देखें ओबीजे नेक्स्ट, यानी कि ये जो भी हमारा ओबीजे था, ओबीजे ये आने वाले, ये तो पहले से, ये फर्स्ट जब सबसे पहले लूप चला, ये कंडीशन सारी ये सब कुछ नहीं ट्रेवर्स हुआ, ये ये कोड हमारा नहीं चला, सिर्फ इफ़ की कंडीशन चली और हेड इक्वल्स टू ओबीजे हो गया और ओबीजे का नेक्स्ट और प्रीवियस दोनों नल था। तो हमारे पास फर्स्ट आइट्रेशन में सिर्फ ये वाला नोड बना, ठीक है। सेकेंड आइट्रेशन में क्या है, ये नोड हमारी ऑलरेडी बनी हुई है। अब हमने क्या करना है, इंसर्ट करना है इस वाली नोड को, इस वाली नोड को हम इंसर्ट कर रहे हैं सेकेंड आइट्रेशन में। तो सेकेंड आइट्रेशन में ये कंडीशन हमारी हो जाएगी फॉल्स, ये कंडीशन हमारी हो जाएगी ट्रू, ठीक है। अब हम इस पर आ जाएंगे, ओबीजे नेक्स्ट में हमने डाल दिया हेड, ठीक है। ये था हमारा ओबीजे, सही, ये हमारा ओबीजे था। इसके नेक्स्ट में हमने डाल दिया हेड, तो हेड हमारा ये था, हेड हमारा किसको पॉइंट कर रहा था, इसके एड्रेस को। तो इसके अंदर जो एड्रेस था वो कॉपी हो जाएगा नेक्स्ट। तो अब किसको पॉइंट करेगा वो, इस वाली इस वाली नोट को, टेन वाली नोट को, जो टेन जिसके अंदर डेटा है, क्योंकि इसको हेड पॉइंट कर रहा था ना, तो हेड का एड्रेस हमने ओबीजे के नेक्स्ट में डाल दिया। या आप सिंगल लिंक लिस्ट के जाके लेक्चर्स वापस देखें अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कोड, वहाँ पे मैंने डिटेल में ड्राई रन करके दिया हुआ है आपको। उसके बाद हेड का जो प्रीवियस है वो चला जाए ओबीजे। अब ये हेड था, इसका जो प्रीवियस है इसको कर दें कनेक्ट किससे, ओबीजे से। ओबीजे हमारा ये था, जो हम नई नोड को इंसर्ट कर रहे थे। ये काम तो हो गया, ये लिंक्स तो बन गए, ये काम हो गया। अब अभी क्या हो रहा है, हेड इधर ही पॉइंट कर रहा है, ठीक है। अभी इस वाले हेड को मत देखिए, अभी ये हेड इधर ही पॉइंट कर रहा है। हेड का एड्रेस जो है वो कॉपी हो गया यहाँ, और इसका जो है लिंक बन गया इधर। ये दो काम तो हो गए, लेकिन अभी तक हेड यहीं पर है स्टिल। अब हेड को कहाँ लेकर आना है, यहाँ पर। क्यों? क्योंकि हेड हमेशा फर्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा होता है। तो हेड इक्वल्स टू ओबीजे कर दें हमारा लास्ट स्टेप। जो हमारा लास्ट स्टेप होगा क्या हो जाएगा, हेड इक्वल्स टू ओबीजे। सही है। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा हमारा ड्राई रन। अगर नहीं समझ में आया तो आप सिंगल लिंक लिस्ट का की वीडियो वापस जाके देखें, फिर डबली लिंक लिस्ट के इंसर्शन देखिएगा अगर आपने सिंगल लिंक लिस्ट की अभी तक नहीं देखी। और फर्दर अगर आपको फिर भी कोई इश्यूज हैं तो आप क्वेश्चन आंसर सेशन में मुझसे डिस्कस कीजिएगा।